अच्छा आपको ऐसा नहीं लगता कि जब पैसा छापना गौवर्मेंट के हाथ में है तो क्यों नहीं ढेर सारे नोट छाप के गरीबी, भूक मरी और अन्ह समसाओं को दूर कर देती है और अक्सर ये ठोट समारे मन में तब आते हैं जब देश की अर्थवेवस्ता सही नहीं चल रही होती है क्या है पूरा मामला आईए समझते हैं आज की इस वीडियो में जैसे कि आप इस स्क्रीन पे देख सकते हैं TSA न्यूस पेपर के कटिंग में लिखा है और यही देख लिजे सेम इंसाइडर के कटिंग में लिखा है और सेम बिजनेस स्टेंडर के भी कटिंग में लिखा है यह सब तो वो सवाल हैं जो अक्सर हम लोग के भी मन में आते हैं चली अब समझते हैं कि RBI ऐसा क्यों नहीं कर सकती, ठीक है, बिलकुल असान भासा में समझाएंगे, मान लीजे कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो RBI के गवर्नर को बोलते हैं कि धेर सारे नोट को प्रिंट करो और मार्केट में सर्कुलेट कर दो, अब RBI के गवर्नर बोलते है नहीं ऐसा हम नहीं कर सकते, ऐसा करेंगे तो inflation यानि कि मंदी आ जाएगी, तो प्राइम मिनिस्टर बोलते अरे नहीं यार तुम समझे नहीं, देखो हम बताते हैं तुमको क्या होता है, अगर हम unlimited notes को प्रिंट करके मार्केट में सप्लाई कर दे, तो demand अपने आप बढ़ ज करेगी, दूसरा amount availability, देखो अगर आपके पास पैसा ही नहीं रहेगा, तो demand कैसे ही काम करेगा, चाहें वो आपकी इच्छा हो या ना हो, पैसा होना तो जरूरी है, और तीसरा है willingness to spend, अब मान लो भाई कि आपके पास पैसे भी हैं, ठीक है, अब मान लो कि आपके पैसे भी हैं, लेकिन आप चाहते ही नहीं खर्च करना, तो भी कहां से depend करेगा, इसलिए इन तीनों factor पर demand काम करते हैं, और इसमें सबसे important factor जो है, वो second factor है, amount availability, मतलब ये कि अगर money supply बढ़ेगी, तो demand अपने आप बढ़ जाएगा, ठीक है, समझे, चलो एक इसको example से समझते हैं, ठी प्रधान मंत्री suitcase योजना, और उस suitcase में प्रधान मंत्री 10-10 लाक रुपए भर के सब को देंगे, ठीक है, अब money supply बढ़ेगी, तो demand बढ़ेगी, तो production भी बढ़ जाएगा, देखो भाई, अब production बढ़ा, तो employment भी आएगा, employment आएगा, नय labor आएगे, नय labor आएगे, तो income भी बढ़ेगी, अब भाई सबकी overall income बढ़ेगी, तो देश की GDP अपने आप उबर आ जाएगी, समझे, इसमें inflation कहां आया, inflation तो नहीं आया, अब आप लोग सोच रहे होंगे, यार बात में इसके दम तो है, लेकिन inflation भी आना चाहिए था, चलिए अब आपके मन की बात को सही करत हैं, देखो होता क्या है, असल में, money supply increase हुआ, तो demand increase हो गया, बढ़ गया demand, demand increase होगा, तो production भी बढ़ जाएगा, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, production जो है, वो basically demand पे depend नहीं होता है, production भहिया होता है, depend basically हमारे resources पे, और resources तो unlimited होते नहीं, resources तो limited होते ना, वही मा होती है, तो देखो होता गया, money supply बढ़ा, तो demand बढ़ा, demand बढ़ा, तो production भी बढ़ गया, लेकिन production जो है, basically resources पे depend करता है, तो resources एक समय के बाद खतम हो जाएगी, अब resources खतम हो गई, तो production बढ़ना बंद हो गया, अब जब production ही नहीं बढ़ेगा, तो चीजों के price बढ़ना तो बहिया, जाहिर सी बात है, inflation मन दी आ जाएगी, अब सुकून मिला, जो दिमाग में तब से चल रहा था कि inflation बढ़ना चाहिए, अब तो बढ़ गया ना inflation, तो समझे, इसलिए RBI जो है unlimited note नहीं print करती है, ऐसा ही साल 2008 में होब था, जब जिमवागवे government ने धेर सारी notes को print कर के और market में circulate कर दिया, अंजाम ये हुआ कि एक साल के अंदर 23 करोर परसेंट से inflation बढ़ गया था, जिसके चलते आप अंदाजा नहीं लगा सकते, जो हम इठाई का box एक डॉलर में मिलता था, अब वो 23 मिलियन जिमवावे डॉलर में मिलता है, सेम यही हाल वेनिजोला का हो 2016 के बाद देखी रहे हैं आप, क्या उनकी हाल, वहाँ के भी प्रेसिडेंट डेर सारी नोट प्रिंट करके market में circulate कर दिये, और देखें वहाँ आज hyper inflation आ रखा है, तो इसलिए RBI जो हमारी है, अपने देश की Reserve Bank of India, वो डेर सारी नोट स्कोब जो है, प्रिंट करके market में circulate नहीं करती है, ठीक है, समझे, तो उमीद करते हैं कि वीडियो आपको informative लगी होगी, तो share कर दीजे, और channel पर नए हैं तो like और subscribe कर दीजे,